बोलते हैं कि उस समय छः इंच छोटा और बुरा बाल साफ करो का नारा अथी नारा करते हैं। मैं तो चैलेंज करता हूं कि कहाँ ये बयान दिया गया था और छः इंच छोटा की बात जो कह रहे हैं, अरे क्या हुआ नहीं हुआ वो तो सब लोग जान रहा है, समझ गए ना। अभी जो इस सरकार में बारह इंचे छोटा कर दिया जा रहा है, सीधे साफ, कोई कुछ नहीं, हाफ नहीं, सीधे साफ कर दिया जा रहा है। मैं तो कहता हूं चिराग भाई से कि चिराग भाई, अगर आप ओरिजिनल में बिहार की भलाई चाहते हैं, अगर आप बिहार को आगे बढ़ाना चाहते हैं, तो आपको तेजस्वी जी के साथ हाथ में हाथ मिला करके चलना होगा।
नमस्कार, News4Nation देख रहे हैं और मैं आपके साथ रंजन सिंह। बता दें आपको कि राजधानी पटना में लगातार दिन दहाड़े हत्या पर हत्या होते जा रही है और सरकार जिस तरीके से कहा जाए तो जवाब भी नहीं दे रही है। आपको बता दें कि बीते दिन जिस तरीके से पटना सिटी में घटना घटी है, उसके बाद लगातार वहीं पर दो व्यवसायियों की भी हत्या कर दी गई। आखिरकार प्रशासन कर क्या रही है, बात करेंगे। हमारे साथ आरजेडी के प्रवक्ता bantu singh हैं, उनसे। बिहार में आए दिन हत्या हो रही है, सरकार कुछ कर नहीं रही है।
अब देखिए, एगो बात बताते हैं आपको हम कि ये लोग कर क्या सकती है, ये लोग कुछ नहीं कर सकती है। ये लोग ये लोग देखिए, अभी इनके भाजपा के जो पूर्व मंत्री अभी वर्तमान में विधायक विधानसभा में क्या दे रहे हैं, ये लोग पंद्रह साल पुराना का रटनी खाली रटते रहते हैं, वही पढ़ाई पढ़े हुए हैं। क्या बोलते हैं जी? बोलते हैं कि उस समय छः इंच छोटा और बुरा बाल साफ करो का नारा अथी नारा करते हैं। मैं तो चैलेंज करता हूं कि कहाँ ये बयान दिया गया था और छः इंच छोटा की बात जो कह रहे हैं, अरे क्या हुआ नहीं हुआ वो तो सब लोग जान रहा है, समझ गए ना। अभी जो इस सरकार में बारह इंचे छोटा कर दिया जा रहा है, सीधे साफ, कोई कुछ नहीं, हाफ नहीं, सीधे साफ कर दिया जा रहा है। पटना ऐसा शहर में इतना मन की खुलेआम हत्या पर हत्या हो रहा है, मगर ये सरकार को कोई कान में सुनवाई नहीं है, क्योंकि माननीय मुख्यमंत्री जी को अब बिहार से कोई मतलब ही नहीं रह गया है, उनको बस अपना युगों से मतलब रह गया है। कितना शर्मनाक बयान है डीजीपी साहब का, हमको तो समझे में नहीं आ रहा है कि कैसा कैसा बयान दे रहे हैं। बयान दे रहे हैं कि छिटपुट घटना होती है, इनके एनडीए के जो विधायक हैं वो कल कहते हैं कुछ, आज कहते हैं कुछ, कल कहते हैं डाकू शाही, आज कहते हैं नहीं बहुत बड़ा सुशासन है। अरे ये सब लोग क्या कर रहे हैं, सो भगवाने मालिक हैं, हम इस पर और क्या कह सकते हैं।
अच्छा, Chirag paswan के बंगले को खाली कराकर हटा दिया गया। रामविलास पासवान लंबे समय तक बीजेपी के साथ थे।
देखिए, ये तो बहुत दुखद घटना है जो Chirag paswan जी के साथ हुआ है। हम शुरू से ही बोलते आए हैं Chirag paswan जी को कि पासवान जी आपको आना होगा। बिहार की अगर आप भलाई चाहते हैं तो छोटे भाई जिसको आप तेजस्वी जी को मानते हैं अगर दिल से छोटे भाई, तो आपको आना होगा साथ और इन लोग को जवाब देना होगा, बताना होगा कि युवाओं में क्या शक्ति है। युवा अगर चाहेगी तो कुछ से कुछ कर दे सकती है। और आप जो हनुमान जो बने हुए थे, देखिए ये लोग राम कहलाने लायक नहीं हैं, ये लोग तो राम का खाली नाम बदनाम कर रहे हैं। और इन लोग को समय आएगा ना तो सब पता चल जाएगा। मैं तो कहता हूं चिराग भाई से कि चिराग भाई, अगर आप ओरिजिनल में बिहार की भलाई चाहते हैं, अगर आप बिहार को आगे बढ़ाना चाहते हैं, तो आपको तेजस्वी जी के साथ हाथ में हाथ मिला करके चलना होगा। देखिए हमारे तेजस्वी जी को, अकेला व्यक्ति, इन्होंने कैसे जो है सो कि अकेले सबको पानी पिलाए हुए हैं। अकेला अकेला व्यक्ति तेजस्वी जी सुबह उठते हैं, प्रचार कर रहे हैं, सब लोग को जगा रहे हैं, सारे समाज को लेके चलने का पूरा प्रयास अपना दम तक लगा दिए हैं। और क्या चाहिए जी? तो इन लोग को तो क्या कहना है। और Chirag Paswan जी को तो अब खुद सोचना होगा। हर समय Chirag Paswan जी को हर समय याद करना हो कि रामविलास पासवान जी को भी बेइज्जत किया था उस समय हमारे आदरणीय राष्ट्रीय अध्यक्ष लालू प्रसाद यादव जी ने उनको राज्यसभा भेज करके मुंह तोड़ जवाब दिया था। याद होगा सब लोगों को, पूरे बिहार के, पूरे हिंदुस्तान वासियों को। ये लोग सबको खत्म करना चाहते हैं, युवाओं को आगे बढ़ना नहीं देना चाहते हैं। इन लोग के घर में कोई है ही नहीं है युवा, किसी का कोई है ही नहीं है, तो ये लोग किसी का चाहेगा किसी का कुछ होना जी। अब क्या बोले इस पर ज्यादा हम।
बिल्कुल, देखिए Chirag Paswan को जिस तरीके से घर से बंगला खाली करा दिया गया है और अब तेजस्वी यादव ने भी कहा और साथ ही साथ जो आरजेडी के प्रवक्ता bantu singh, उन्होंने भी कहा है कि Chirag Paswan को साथ आना ही पड़ेगा। बने News4Nation के साथ, नमस्कार।